नमस्कार किसान भाइयों, आज हम एक ऐसी फसल के बारे में बात करने वाले हैं जिसका भाव अभी इतना ज़्यादा है तो आने वाले समय में तो रिकॉर्ड ही तोड़ सकता है। जी हाँ किसान भाइयों, एक ऐसी फसल है जिसको कि लगाओ और लाखों कमाओ वाला काम दिखाई दे रहा है। जी हाँ किसान भाइयों, पाँच दस साल में कभी-कभी ऐसा होता है जब हमें सीधा पता होता है कि भैया ये वाली फसल लगाएंगे ना तो इसका भाव तो डेफिनेटली बढ़ेगा। तो इस बार कुछ ऐसा ही होने वाला है और हमारे किसान भाइयों को ताबड़तोड़ भाव मिलने वाला है। जी हाँ किसान भाइयों, हम आपको उस फसल के बारे में बताएं उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। किसान भाइयों, हम बात कर रहे हैं भिंडी की खेती के बारे में। जी हाँ, भिंडी की खेती एक ऐसी खेती है जिसका कि आप बहुत अच्छा उत्पादन ले सकते हैं और भाव भी इस साल अच्छा ही देखने को मिलेगा। तो आखिर किस तरीके से हम भिंडी की खेती कर सकते हैं उस पर थोड़ा बात कर लेते हैं। भिंडी की खेती करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। जी हाँ किसान भाइयों, भिंडी की खेती एक ऐसी खेती है जिसमें कि अगर आपने सही से ध्यान दे दिया, सही से खाद छींट दिए, सही से दवाइयों का छिड़काव कर दिया तो आपकी खेती बहुत अच्छी होगी और आपका उत्पादन भी बहुत अच्छा होगा। तो किसान भाइयों, हम पॉइंट वाइज समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर किन किन पॉइंट यानी किन किन बिंदुओं पर हमें ध्यान देना है जिससे कि हमारी फसल बिगड़े ना और अच्छा उत्पादन मिले, हमारे पौधे स्वस्थ हों। तो सबसे पहला पॉइंट है किसान भाइयों कि भिंडी की खेती के लिए हमें उत्तम जल निकासी वाली ज़मीन की ज़रूरत है, यानी कि एक ऐसी ज़मीन जिसमें कि पानी का ठहराव ना हो और पानी एकदम अच्छी आसानी से निकल जाए। जैसे बारिश भी होती है तो उसका पानी या तो ज़मीन में चला जाए या तो बह के थोड़ा दूर चला जाए, यानी कि गड्ढे ना पड़े और गड्ढे में पानी इकट्ठा ना हो। हमें ऐसी ज़मीनों का चुनाव करना होता है। दूसरा पॉइंट है किसान भाइयों हमारा ये कि हमारी मिट्टी यानी मृदा का पीएच मान कितना होना चाहिए। भिंडी के लिए सटीक पीएच मान तो बताना मुश्किल है, लेकिन सात से लेके सात दशमलव आठ के बीच में आपके मिट्टी का पीएच मान होना चाहिए। किसान भाइयों, ज़मीन को दो तीन बार आप जुता कर भुरभुरी कर लें और उसके बाद पाटा चलाकर थोड़ा सा समतल जरूर कर लें। किसान भाइयों, अगले पॉइंट पर बात करते हैं। भिंडी की बुआई के लिए उत्तम किस्मों का चुनाव करें और साथ ही उनका बीजों उपचार करना भी ज़रूरी है। अपने एरिया के हिसाब से आपको बीज का चुनाव करना है और उनका अच्छे से किसान भाइयों आपको बीजों उपचार कर लेना है। किसान भाइयों, अगर आप गर्मियों के दिनों में बीजों की बुआई कर रहे हैं तो आपको बीजों को बुआई से 24 घंटे पहले ही भिगोकर अंकुरित जरूर कर लेना है। किसान भाइयों, अगर हम बात करते हैं बुआई की तो कतार से कतार की दूरी 45 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 15 से 20 सेंटीमीटर आपको रखनी होगी। किसान भाइयों, एक जगह में दो बीज से ज़्यादा ना बोएं। जी हाँ, एक आप समझ लीजिए कि अगर एक आपका सड़ भी जाता है तो दूसरा उगाएगा, लेकिन दो से ज़्यादा की बुआई आपको एक जगह पे नहीं करनी है। बुआई के बाद हल्की सी सिंचाई करें और बुआई के 15 से 20 दिन के बाद निराई गुड़ाई का काम भी शुरू कर दीजिए। जी हाँ, खरपतवार थोड़े थोड़े से निकलने लगते हैं, इसलिए उनके नियंत्रण के लिए आपको निंदाई गुड़ाई का शुरुआत कर देना है। किसान भाइयों, परिपक्व भिंडी को हफ्ते में एक इंच पानी की ज़रूरत होती है, यानी कि ज़्यादा पानी भी ना दें, एक इंच या दो इंच के बीच ही आप पानी रखें। साथ ही भिंडी की फसल लगातार लेने के लिए तीन हफ्ते के अंतराल में अलग-अलग खेतों में बुआई करना है। जी हाँ, अगर आप चाहते हैं कि भैया मुझे हर दूसरे या तीसरे दिन भिंडी की तुड़ाई करनी है तो आपको एकड़ वाइज डिवाइड कर लेना है। आपको पंद्रह दिन की गैप रखनी है हर एक बुआई के अंदर। जैसे कि अगर आज आप किसी की बुआई कर रहे हैं तो दूसरे एक एकड़ में आपको पंद्रह दिन के बाद, तीसरे एक एकड़ में आपको पंद्रह दिन के बाद, ऐसा अगर आप करेंगे तो इससे आपको लगातार तुड़ाई मिल सकती है और आपको भैया डेली का पैसा भी बन सकता है। अगर आप भाव का सोच रहे हैं तो भाव तो अलग-अलग होता है, हर दिन भाव बदलता है, तो आपको इससे फ़ायदा ये होगा कि आपके एक एकड़ का अगर आपको भाव नहीं मिल पाता है तो दूसरे एकड़ का भाव मिलेगा, दूसरे का नहीं मिल पाता है तो तीसरे का तो मिलेगा।
हम्म मोबाइल मोबाइल माने?
यानी कि अगर आपकी किस्मत बहुत ज़्यादा भी ख़राब हुई तो भी आपको भाव मिल ही जाएगा। जी हाँ किसान भाइयों, ये थे कुछ इम्पोर्टेंट फैक्टर जहाँ पर आप भिंडी की खेती कर सकते हैं और आसानी से इसका नियंत्रण भी कर सकते हैं।